अंग दिख व्यान्द जूचल कि आज रखी जाएगी और अथार श्याक्यला उपराश्टपती विंक ш्ष नाइडू गुरुदास्पूर मनगाओं में रखी जाएगी कोरिडूर की आधार श्याक्यला केकि wurदाष्पूर की आधार श्यारी कि विंक्रुदाहरतो प्रिमिया देरवाब अनानक और करतारपुर साहिब कॉरिडोर की पाकिस्तान में 27 नवेंबर को रखी जाए आधार शिला पाकिस्तान से भारती राजनेताओं को मिले नियोते पर गर्माई सियासत पाकिस्ताने विदेश मंत्री सुष्मा स्वरा सीम कैप्टन अमरिंदर सिंग और नवजो सिंग सिध्धु को दिया है नियोता नहीं जाएंगे सुष्मा कैप्टन ने भी क्या इनकार केंद्री मंट्री हरसिमृत कौर और हरदीब सिंग पुरी और नवजो सिंग से धूप करतारपुर कोरिडर की शेलानियास में जाएंगे पाकिस्तार दिली में आतंग की हमले की मदेनजार हायला जमू कश्मीर में दिली पुलिस ने स्थानिय पुलिस की मदद से तीन आतंगवादियों को दबोचा शुनगर के काटिबाक से पकड़े गए तीनोई आतंगवादियों के आये से जुड़े होने की आश्रंका दिली में आतंग की हमले की साज़श त्रश रहे थे गिरफ्ट में आतंगवादियों में ताहिर अली खान त्राल का रहने वाला आसिफ सुहल और मुस्ताफ खान बढ़गाम के रहने वाले जम्मु कश्मीर पुलिस ने चे संदिक गातंगवादियों को जम्मु तवी एक्स्प्रेस से गरफ्टार किया पठान को ट्रेलवे स्टेशन से हुई गरफ्टारी पुलस के मताबे गिरफ्ट में आये संदिक गातंगी बना रहे थे बड़े आतंगी हमले की उजना मुमई में हुए 26-11 आतंगी हमले की आज दसवी बरसी हमले में मारे गे 166 लोगों को देश दे रहा है शुद्धा अनजिले मुमे में हुए 26 ग्यार आतंकी हमले के गुनेहगारों के खलाफ अमेरिका ने किया बड़ा एलान आतंगवादियों और हमले से जुड़े सुराग देने वालों को 50 लाख डॉलर का मिले गाए ना 26 ग्यार आतंकी हमले में चाय विक्रेता मौमत तौफीक शेख ने बचाई थी कई जिंदिगयां सीएस्टी स्टेशन हमले के दौरान भागो भागो चिलाया था नाकपुर से राम मंदिर के लिए संग प्रमुकियों कार भागवत बोले मंदिर के लिए कानून बनाए सरकार भागवत का बयान मंदिर तोड़कर बनाए गया था नहांचा वैज्ञानिक शोध में भी साबित हुआ है मंदिर का दाबा सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई टलने पर भी भागवत ने जताईना खुशी कहा लगता है कोर्ट के लिए मंदिर प्राथमिकता नहीं वारण असी में हो रही तीन दिवसी धर्म संसत का आज है दूसर देन आज होगी राम मंदिर निर्मान पर चर्चा धर्म संसत में कल उठा था वारण असी में निर्मान कारे के लिए मंदिर तोड़े जाने का मुद्दा सादूसंतों ने विशुनात कोरिडोर के लिए मंदिर तोड़े जाने का विरोध किया कल अलवर की चुनावी रैली में पियम मोदी ने उठाया था राम मंदिर का मुद्दा कॉंग्रिस पर कोट की सुनवाई में अरंगा लगाने का लगाया आरोप पीम मोदी का आरोप राम मंदिर पर नहीं सुरवाई चाहती है कॉंग्रेस चीफ जिस्टिस को महाभियोग की धंगी सचिन पाइलिट का पलटवार राजिस्तान में चुनावी हार सामने देखकर पीम ने चला है संप्रदाइक कार्ड सचिन पाइलिट बोले चुनाप्रचार के दोराज पीम मोदी ने पहली बार किया राम का जिक्र क्यूंकि उन्हें अब सताने लगा है हार कड़ पीम के आरोप पर कॉंग्रेस का पलटवार का पिल सिबल बोले सुनवाई टल गई तो चीफ जस्टिस पर टिपड़ी करके दिखाए मोदी मद्यप्रदेश में आज थम जाएगा चुनावी शोर्ष्ट आज अंतिम दिन चुनाप्रचार का 28 को मतदान होगा मद्यप्रदेश के कुक्षी में आज सुबे साड़े ग्यारा बजे हमें शाह की रैली दोपेट दो बजे इंदौर में करेंगे रोट शोर्ष्ट स्मृती रानी की आज मद्यप्रदेश में चार रैलियां चिंद्राडा नर्सिंग फूर 17 और चटरपुर में करेंगी सभाएं आखले शादब भी आज मद्यप्रदेश के विजावार और महराचपुर में साथी चंदला में करेंगे रैली ये जोरम में भी आज विधान सवा चनाब की प्रचार का आखिर दिन शाम पांच बजे के बाद थम जाएगा चनाबी शोर प्राजिस्तान में आज पियम मोदी का तुफानी प्रचार तीन रेलियों को करेंगे संबोध है राजस्तान के भीलवाड़ा बानिशवर और कोटा में होगी पियम मोदी की जनसभा पहली रेली सुभे 11 बजे भीलवाड़ा में लेटिस खबरों के लिए यूही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले